फ्रेंड्स, स्वागत है आपको आज के वीडियो में। आज मैं बताऊंगा आपको ग्राम सेवक अधिकारी के बारे में video, village development officer, right. Gram Sevak Kya Hota Hai, क्या काम है और सैलरी कितनी होती है, आज मैं आपको ग्राम सेवक के बारे में बताऊंगा। राजस्थान ग्राम सेवक नौकरी प्रोफाइल, राइट। राजस्थान के सभी गांवों में ग्राम पंचायत में एक ग्राम सेवक पद होता है, जहां पर राजस्थान सरकार द्वारा एक व्यक्ति को चयनित किया जाता है। ग्राम सेवक एक सरकारी कर्मचारी है जो गांव के सरपंच से गांव की सभी लेखा जोखा रिपोर्ट मांगता है, ठीक है। थर्ड पॉइंट आएगा, राजस्थान ग्राम सेवक पद की भर्ती राजस्थान अधीनस्थ एवं मंत्रालय सेवा बोर्ड जयपुर द्वारा करवाई जाती है, ठीक है दोस्तों। ग्राम सेवक के कार्य, अब ग्राम सेवक के कार्य क्या हो सकते हैं, जैसे आपके सामने मैंने ब-, कुछ पॉइंट लिखे हुए हैं। जैसे फर्स्ट पॉइंट आएगा, ग्राम सेवक का कार्य कई प्रकार के दस्तावेज बनाने तथा दस्तावेज पर अपने हस्ताक्षर करने का भी होता है, जैसे मूल निवास प्रमाण पत्र, आय प्रमाण पत्र, जाति प्रमाण पत्र, इन पे इनका हस्ताक्षर करना प्लस इनको बनवाना का मतलब जो भी रहता है प्रोसेस, ये सारा इसका ग्राम सेवक अधिकारी का रहता है। सेकंड पॉइंट आएगा, राजस्थान ग्राम सेवक द्वारा फसल बीमा इत्यादि कई सरकारी योजनाओं के चलते किसानों के खेतों का निरीक्षण करना तथा आपदा की वजह से फसल कहां पर कितनी खराब हुई है इसकी रिपोर्ट तैयार करना भी होता है। तो ये राजस्थान जैसे राजस्थान ग्राम सेवक का ये पूरा कंप्लीट कार्य आता है। तीसरा कार्य आता है, कई बार ग्राम सेवक को जनगणना के दौरान जनगणना के दौरान भी शामिल होना पड़ता है। साथ ही कई सरकारी प्रोजेक्ट में ग्राम सेवक अपनी ड्यूटी देता है। जैसे ऐसे सरकारी खूब सारे प्रोजेक्ट चलते हैं, उस प्रोजेक्ट के अंदर भी ग्राम सेवक को अपने को ड्यूटी देनी होती है। तो ये तीन काम मेन मूल्यतः होते हैं। अब देखेंगे अपन दोस्तों ग्राम सेवक, राजस्थान ग्राम सेवक के अंदर क्वालिफिकेशन मतलब शिक्षा, उसकी एजुकेशन कितनी होनी चाहिए, अपन उसके मतलब क्वालिफाई है कि नहीं, उसके ग्राम सेवक बनने के लायक है कि नहीं है, तो उसके लिए क्वालिफिकेशन होती है। तो क्वालिफिकेशन कितनी होनी चाहिए, तो वो आज मैं आपको यहाँ बताऊंगा। राजस्थान ग्राम सेवक पद के लिए आवेदन करने वाले आवेदनकर्ता के पास 10वीं और 12वीं कक्षा उत्तीर्ण होना जरूरी है। इसके अन्य कोई स्नातक डिग्री होने की आवश्यकता नहीं है। तो क्वालिफिकेशन इसमें सिर्फ 10वीं और 12वीं की क-, कक्षा उत्तीर्ण मांगी है। अब देखेंगे दोस्तों, देखिए राजस्थान ग्राम सेवक के अलाउंस, मतलब राजस्थान ग्राम सेवक को कितने कितने प्रकार के अलाउंस मिलते हैं, तो वो आज मैं आपको बताऊंगा। जैसे पहला मिलता है अलाउंस, बोला तो भत्ता, मतलब उनको जो, जो बनता है सेवक, ग्राम सेवक, उनको भत्ता कितना मिलता है और कितने कितने किस किस प्रकार के भत्ते मिलते हैं। तो पहला भत्ता मिलता है स्पेशल भत्ता। यह भत्ता सेवक पद पर कार्यरत व्यक्ति को बेसिक सैलरी का 7.5% उपलब्ध कराया जाता है। प्रतिवर्ष 400 से 500 की बढ़ोतरी होती है। फिर सेकंड आएगा महंगाई भत्ता, तो यह बेसिक सैलरी का 17% उपलब्ध कराया जाता है। फिर होता है घर किराया भत्ता, तो दोस्तों यह भत्ता आईबीपीएस क्लर्क के पद पर कार्यरत होने के बाद व्यक्ति के कार्य की लोकेशन के आधार पर उपलब्ध कराया जाता है। राइट दोस्तों, ये तीन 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 भत्ते हुए। चौथा, बेसिक सैलरी का 10 से 12% तक उपलब्ध कराया जाता है। यदि ग्रामीण इलाकों में ऐसे व्यक्ति ग्रामीण इलाकों में है तो ऐसे व्यक्ति को 7.5 उपलब्ध कराया जाता है। फोर्थ आएगा यात्रा भत्ता। तो यात्रा भत्ता में इसमें एक हज़ार रुपये से दो हज़ार प्रति महीने निर्धारित किया जाता है। तो ये प्रमुख चार भत्ते हैं, इनके अंदर ग्राम सेवक को ये इस प्रकार के योजना मतलब ये भत्ता मिला जाता है। अब नेक्स्ट पॉइंट आएगा दोस्तों, ग्राम सेवक प्रोबेशन पीरियड में कितना सैलरी मिलता है। जैसे अपन सरकारी में कहीं अपन ज्वाइन होता है तो उसके दो साल का प्रोबेशन पीरियड टाइम चलता है, तो उसके अंदर उसको कितनी सैलरी प्रोवाइड की जाती है तो वो आज मैं आपको बताऊंगा। इसके अंदर ग्राम सेवक प्रोबेशन पीरियड में कितना सैलरी मिलता है, तो इसमें दो साल का प्रोबेशन पीरियड होता है, इसमें लगभग फिक्स सैलरी होती है चौदह हज़ार छः सौ होती है। राइट दोस्तों, यहाँ तक तो आपको वैसे समझ में आ गया होगा, क्योंकि ये देखिए ये ग्राम सेवक की थोड़ा सा नॉलेज होना जरूरी है कि अपने को कितना उसकी प्रोबेशन, जब अपने दो साल का जो प्रोबेशन पीरियड निकालते हैं उसमें सैलरी कितनी होती है, प्रोबेशन पीरियड कितना टाइम का होता है, अपने को जो अलाउंस मिलते हैं वो कितने अलाउंस मिलते हैं, किस टाइम पे कौन सा अलाउंस मिलता है, तो ये इस चीज़ के जीके होना मतलब जनरल नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है दोस्तों। तो आज मैंने ये कंप्लीट पूरा पॉइंट तैयार किया है। राजस्थान Gram Vikas Adhikari ki salary, अब इसकी मेन जो अब जो आई है वो सैलरी अब आई है। तो राजस्थान में ग्राम सेवक पद पर कार्यरत करने वाले व्यक्ति की सैलरी पे पे स्केल छः के अंतर्गत आती है। इस वजह से ग्राम सेवक पद पर कार्य करने वाले व्यक्ति की सैलरी 5,200 से 20,200 तक होती है। हालांकि यह सैलरी सातवें वेतन आयोग के पश्चात काफ़ी बड़ी है। तो दोस्तों मैंने आज आपको कंप्लीट पूरा अपने ग्राम सेवक के अंदर आपको मैंने बताया है कि ग्राम सेवक क्या है, क्या है ये मैंने शुरू में आपको बताया था ग्राम सेवक क्या है, इसकी सैलरी कितनी होती है, क्वालिफिकेशन क्या रहती है, कितने भत्ते प्रोवाइड किए जाते हैं। तो इस प्रकार ये ग्राम सेवक अधिकारी वीडियो, जिसको हम वीडियो कहते हैं शॉर्ट फॉर्म में, वीडियो मतलब विलेज डेवलपमेंट ऑफिसर, तो उनको जब वो जब उन आ, बनता है तो उनको किस प्रकार की सैलरी दी जाती है, कितना प्रोविज़न टाइम होता है, कितने कितने साल का होता है, उस प्रोविज़न टाइम में कितनी सैलरी पे की जाती है, तो इसके अंतर्गत ये सब सारी चीज़ें आती है। तो वो आज मैंने आपको बताई है। दोस्तों देखिए, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, फॉलो कीजिए और बेल आइकॉन को दबाइए ताकि मेरा हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। Thank you दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।